क्या बना रहे वाज? आलू, मटर, गाजर टमाटर की सब्जी क्या क्या डालने वाले मिसमाइ? टमाटर, प्याज, लैसन, हरी मिर्ची को फ्राई करके निकाल लूँगी गाजर, आलू, गाजर उबली हुई है? नई बिना उबली हुई ये छील के काटी है सिर्फ गोल को अलू उबली हुए हैं मतर ये मसाले मिर्ची पाउडर धनिया हल्दी राई जीरा हींग नमाग पर धनिया हरी वाली पत्ति और मैगी का मसाला अब तेल गारम हो जाए मेरा फिर मस बनाना स्टार्ट करते हैं तेल गारम हो गया है पहले मिर्ची फ्राइब कर लूँ इसी फ्राइब करके निकाल लूँ अब डालूं में इसको गयस को मद्दा कार लिए अब डालूने इसमें राई काली वाली सरसौं जीरा किंग लेस्न थोरी साइब भूलिते हैं पहले हलका सब भूए अब उसको में गाजा डाल देंगे तो यह भी तेल में भूए जाएगी तो पग भी जाएगी उसका ट्यस्ट भी अच्छा आएगा ओ अबालते हैं तो टेस्ट अच्छा नहीं आता है इसको थोड़ी दे सेख लेते हैं गैस का फ्लेम तेट कर लेते हैं और इसको थोड़ी दे दो बिलेट तक ऐसे सेख लेते हैं अब इसमें मटर डाल रहेंगे तो मटर भी इसके साथ साथ ही पख जाएगे को खोड़ी जैसी मिलिटे तक इसको पकाते हुए नो के गाजर पख गई है इसको डाहै पनदबाते तो पूड़ी तरह से दब रही है जैसे इसको दबाते हैं पूड़ी ता ही तूट गई और मटर भी पख गईуйте अब इसमें डालेंगे मसाले तो पहले धनिया पाउड़ा दो चम्मच फिर नेंची पाउड़ा देड़ी चम्मच फिर हल्दी एक चम्मच इसको थोई सा मिला लेते हैं ये इसका फ्ले हुने कमर कर रखा है ताकि मसाले ना जलेंगा अब लाएं टमाठर अब इन टमाठर को थोड़ी दें पकाएंगे फोड़ी फके शुर्षेम ज्यादा टैellow थोड़ी स्वॉटे होने देटे हैं इन टमाठर को ईस इंटमच तक पकने देते हैं टमाधर को को तामाठर हमारे पक चुक है। अब इसमें हम आलू मिलाएंगे, त्यों भी ले हुए आलू है, इनको मिलाएंगे, थोड़ी सम मिलाते हैं, ये आलू को मिक्स हो गए, अब पहले थोड़ी नमक डाल देते हैं, फिल से मिलाएंगे, नमक अपने स्वात के अंसाय डाले, अब इन आलू को मिलाएंगे, थोड़ी दे ऐसा ही मिलाएंगे, तब सब्जी का कलर आलू हम पर आ जाएगा, अब इसमें मैगी का मसाला डाल देंगे, इसे को मिक्स करेंगे, एक मेट के लिए ढख के पकाएंगे, रूप चेक करके देखते हैं, सब्जी पक दे, देखो सब्जी पक चुकी है, इसके कलर भी आ गया है, अब इसमें हरी धनिया मिला देते हैं, यह हरी धनिया काटके रखी थे हमने, उसको मिला दिया, हमारे आलू, गाजर, मतर, तमाटर की सब्जी बनके तयार, अब इसको ढख के गैस को बंद काए देते हैं, आप हमारे वीडियो को सस्काइब करें, चैनल को सस्काइब करें, वीडियो को लाइक करें,